हेलो गाइज, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ORCID ID के बारे में, ठीक है। आपने शायद नाम सुना होगा और जो लोग नहीं सुने होंगे वो आज इस वीडियो में उनका डाउट्स क्लियर हो जाएगा, तो आप लोग अंत तक जरूर इस वीडियो को देखिएगा। हम ये बताने वाले कि ORCID ID क्यों जरूरी है, ठीक है। अगर आप Research में हैं तो ये आपके लिए क्या मायने रखता है, तो इसको चलिए आपको सिंपली क्या करना है, अगर आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं या इस पर अकाउंट बनाना चाहते हैं तो सिंपली गूगल में सर्च करना है आपको ORCID, ठीक है। जो फर्स्ट लिंक आएगा ORCID डॉट ऑर्ग, ठीक है, इसको ओपन कर लेना है। ये इस तरह से इसको समझिए कि ये आपके एकेडमिक का Research का आधार कार्ड है, ठीक है। ठीक है, ये आपका क्या करता है, जो आप Research Paper पब्लिश करते हैं उन सारे पेपर को एक जगह लिंक्ड कर देता है, ठीक है। इसमें अगर बाय द वे किसी कभी किसी कारणवश आपका नाम बदल गया या आपने नाम में कुछ मॉडिफिकेशन किया, एज्यूम करिए आपका नाम कुछ ए बी सी डी है, ठीक है, नेक्स्ट टाइम आपने नाम बदल के अपना नाम कुछ पी क्यू आर एस रख लिया, तो जब आप इस नाम से पेपर पब्लिश करेंगे और इस नाम से करेंगे तो उसके लिए तो ये दोनों अलग अलग ऑथर हो गए, बट अगर आप ORCID ID यूज कर रहे हैं तो आप वो क्या करेगा, इस दोनों ऑथर को सेम पेपर या सेम पर्सन से रिलेट कर देगा। दैट इज इस एक ORCID ID रहेगा जो आपको क्या करेगा, आप कोई भी नाम बदल के चाहे कैसे भी नाम से पब्लिश करते हैं आपके सारे पेपर को एक जगह कलेक्ट कर देगा। इस पे अकाउंट बनाने के लिए आपको करना क्या होगा, सिंपली गूगल में सर्च करना होगा ORCID, ठीक है। जो फर्स्ट लिंक आएगा उस पर क्लिक करने के बाद कुछ स्टेप से इंटरफेस खुल जाएगा, इसमें देख रहे होंगे, ठीक है। यहाँ पे सिंपली जैसे आप फेसबुक, ट्विटर, बाकी जगह अकाउंट बनाते हैं उसी वे में आपको अकाउंट बनाना है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे फर्स्ट स्टेप में रजिस्टर कर रहा है, तो आप क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप से इंटरफेस खुलेगा, ठीक है। इस पे इंटरफेस खुलने के बाद आप यहाँ पे सिंपली अपना फर्स्ट नेम इंटर करेंगे, देन अपना सेकेंड नेम जो भी होगा ऑप्शनल है, अपना ईमेल आईडी और ये, अगर कोई अल्टरनेटिव ईमेल आईडी है तो वो भी आप यहाँ पे ऑप्शनल दिया हुआ है, आप इंटर कर सकते हैं। कोई इसके अलावा भी और कोई आप ईमेल आईडी यूज करते हैं तो आप यहाँ पे एडिशनल ऐड कर सकते हैं, एंड देन आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप सिंपली रजिस्टर कर सकते हैं। इसका मैं एप्लीकेशन आपको समझाता हूँ। आपने जैसे मैंने आपको नाम बदल के बोला, जैसे बहुत बार क्या होता है कि स्पेशली गर्ल्स के केसेज में कि शादी के बाद उनका नाम कुछ बदल जाता है, ठीक है। एज्यूम करिए उनका नाम पहले कुछ आ, कुछ मान लीजिए कि रंजना है, ठीक है, रंजना कुमारी है, बाद में इनका एज्यूम करिए शादी होने के बाद नाम बदल के क्या हो गया, रंजना रंजना कुमारी सिंह, ओके। ये दोनों पर्सन तो सेम ही है ना, ठीक है। तो अब वहां पे आपके Research Paper को साइट करने के लिए नहीं, ये दोनों पर्सन सेम ही है, ये आपका काम करेगा ORCID ID, और ये बिल्कुल फ्री है, इसके लिए कोई चार्जेज नहीं है। और इस पे आपको क्या करें, एक कहीं भी आप जैसे एल्सेवियर, स्कोपस जो भी करते हैं, आप ORCID ID की हेल्प से आप पेपर communicate कर सकते हैं। मतलब पेपर कम्युनिकेट करने में या तो आपको सारे इन्फॉर्मेशन फिल करने होंगे या फिर आप एक सिंपल ORCID आईडी इंटर करिए और बाय डिफॉल्ट वो सारा डाटा फेच कर लेगा वहाँ से, ठीक है। तो देखते हैं कैसे स्कोपस में एक एग्जांपल शो करता हूँ आपको। जैसे मैंने स्कोपस का ओपन कर रखा है, ठीक है। आप पेपर सर्च करना चाहते हैं तो आपने अभी तक ऑथर से सर्च किया होगा, authors first name, last name, affiliation, इस टाइप से। अब यहाँ पे एक लास्ट ऑप्शन देख रहे होंगे ORCID आईडी का, ठीक है। यहाँ पे ORCID आईडी इंटर करके भी आप पेपर सर्च कर सकते हैं, ठीक है। मैं एक जैसे एग्जांपल ले लेता, मैंने रेंडमली टाइप किया हुआ है, ठीक है। तो अगर इस ऑथर से रिलेटेड जितने भी पेपर होंगे वो यहाँ पे लिस्टेड हो जाएगा। तो यहाँ पे देख रहा है कि नो ऑथर वर फाउंड, मतलब इस ये जिस ऑथर का भी पेपर है उनका स्कोपस इंडेक्स में एक भी पेपर पब्लिश नहीं है। अब आ, आ, बहुत बार हमारे पास प्रॉब्लम कहाँ पे आता है, जैसे हम किसी के साथ मान लीजिए कोलाबोरेशन में काम कर रहे हैं, ठीक है। मेरा नाम कुछ मानिए कि पी कालिका है, ओके, मैं हर जगह पी कालिका लिखता हूँ और उनको कुछ पता है कि मेरा नाम कुछ कालिका सिंह है, ठीक है, इस टाइप से उन्होंने मुझे क्या किया, मेरे को सेकंड ऑथर फोर्थ ऑथर या इस टाइप से किया, ठीक है। इवन तो मेरा ए भी नाम है, ए भी नाम है, ठीक है। तो उन्होंने इस नाम को इंटर कर दिया, चाहे बाय मिस्टेक चाहे जो भी हो, ठीक है। अब जब उन्होंने जब ये मेरा ORCID आईडी इंटर करेंगे तो वो क्या करेगा, इस पेपर को इस ORCID आईडी के साथ लिंक कर सकता है। तो मैं एक शो कर रहा हूँ कि आपको ORCID आईडी से आप कैसे एफिलिएशन देख सकते हैं। तो मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, जैसे अगर जिनका है वो सिंपली ORCID पे लॉगिन भी कर सकते हैं। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स है, तो यहाँ पे मैंने बेनिफिट्स का शो किया हुआ है कि Researcher को इससे क्या बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे इसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है। ये एक यूनिक आईडी होता है, जैसे मैंने बोला ना आपका आधार कार्ड है, ठीक है। तो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं या सिंपली आप benefits for researcher ORCID ID में जाके पढ़ सकते हैं। मैंने फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन भी यहाँ पे डिस्प्ले किया हुआ है। मैंने first I am a researcher can I use ORCID ID, तो इसके बारे में पूरा डिटेल्स लिखा हुआ है, तो इस चीज़ को पढ़ के बताने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जो मैंने समझाया, आप ऑर्गेनाइजेशन कहीं बदले, मान लीजिए आप इससे पहले किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी XYZ में पढ़ रहे थे, अब आप IIT में चले गए या किसी और इंस्टीट्यूशन में चले गए या फिर आप फॉरेन में Research करने चले गए। तो जब अगर मान लीजिए मैं इंस्टीट्यूशन से सर्च करूंगा या मतलब अगर आप डिफरेंट डाटा से सर्च करना चाहते हैं तो उस केस में वो लिंक नहीं करेगा, मतलब वो क्या ट्रीट करेगा, आपका अगर डिफरेंट कभी एफिलिएशन अलग है या नाम अलग है तो वो अलग अलग टर्म से बहुत बार हमें होता है ना सर्च करने के लिए, कभी हम लोग फर्स्ट नाम इंटर करते हैं, कभी लास्ट नाम इंटर करते हैं, ये सारे डिफिकल्टी को दूर कर देगा, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे आपको जो भी जिस टाइप के भी ORCID से रिलेटेड डाउट्स होगा इसमें आप पढ़ सकते हैं, पूरा लिखा हुआ है। अगर फॉर पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप डुप्लीकेट आईडी, अगर आपका डुप्लीकेट आईडी है तो कैसे आप रिमूव कर सकते हैं, बहुत सारी जो भी इन्फॉर्मेशन आपको डाउट होगा इससे रिलेटेड आप यहाँ पर कर सकते हैं। और अगर आपका कोई फ्रेंड या आप किसी और के साथ कोलाबोरेशन में काम कर रहे हैं तो आप उनको ये चीज़ जरूर सजेस्ट करें कि वो आपका ORCID आईडी भी अपने पेपर में मेंशन करें। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे शो किया हुआ है कि आप किस टाइप से उसको अपने पेपर में मेंशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए उसका एक छोटा सा लोगो भी आता है जो आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें साइट करने का भी बताया गया। अगर फिर भी रिक्वायर्ड हुआ तो आप बताएंगे तो मैं इसका सेपरेट वीडियो प्रिपेयर कर दूंगा कि कैसे आप अपने टेक्स्ट फाइल में या वर्ड फाइल में इस ORCID Id को लिंक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि मेरे फर्स्ट ऑथर के साथ यहाँ पे ORCID Id का शो कर रहा होगा आईडी, और यहाँ पे आईडी नंबर भी शो कर रहा होगा कि ORCID Id नंबर क्या है, ठीक है। इसी तरह आप सेकंड ऑथर, थर्ड ऑथर, जैसे देखिए यहाँ पे बाकी ऑथर्स के साथ उनका ORCID Id लिंक्ड नहीं है। तब यही होगा कि इनका अगर कभी नाम चेंज होता है या कोई डाटा मिसमैच होता है तो वो एक अकाउंट के साथ लिंक्ड नहीं हो पाएगा। तो जैसे यहाँ पे मैंने फर्स्ट यहाँ पे अपना नाम पी कालिका लिखा हुआ है, कहीं सिर्फ कालिका लिख दिया, कहीं कुछ लिए थे, वो क्या करेगा, ये जो ORCID Id है सारे पेपर्स को एक अकाउंट के साथ लिंक कर देगा, वन अकाउंट वन Researcher, ठीक है। तो आप इस वे में इसको लिंक कर सकते हैं, आप वर्ड में, टेक्स्ट में, जिसमें भी करते हैं इजीली कर सकते हैं, ठीक है। इवन तो पेपर कम्युनिकेट करते वक्त भी ये आपको हेल्प करता है। जैसे मैं एक एग्जांपल शो कर रहा हूँ जर्नल ऑफ नंबर थ्योरी का, ठीक है। एज्यूम करिए कि मुझे जर्नल ऑफ नंबर थ्योरी में कोई पेपर पब्लिश करना है, ठीक है। पेपर पब्लिश करना है तो मैं क्या करूँगा, सिंपली इस सबमिट योर पेपर इस पर क्लिक करूँगा, ओके। सबमिट योर पेपर पे क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल जाएगा। अब यहाँ से अगर आपका पहले से अकाउंट बना हुआ है जर्नल ऑफ नंबर थ्योरी में, अगर आपका पहले से अकाउंट बना हुआ है तो आप उसमें ORCID Id को कैसे लिंक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, ये दिख रहा होगा, ये देखिए अपडेट माई इंफॉर्मेशन, यहाँ पे आप जाइएगा तो एक ऑप्शन होगा link my account with ORCID ID, आप उसमें एंटर कर देंगे। और फर्स्ट टाइम है, जैसे बहुत सारे जर्नल में आपको बार बार क्या होगा कि जैसे एल्सेवियर के मान लीजिए आप किसी जर्नल में पेपर पब्लिश करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, हर बहुत सारे जर्नल है ना, बहुत बार होता है कि हमारा पेपर रिजेक्ट होता है, तो उस केस में क्या करना होता है, फिर दूसरे जर्नल में देखना होता है। तो दूसरे जर्नल में हम देखेंगे तो फिर से मुझे अकाउंट बनाना होगा, तो आप कितने सारे अकाउंट बनाएंगे, कितना सारा लॉगिन और पासवर्ड याद रखेंगे, तो मुश्किल है ना। तो सिंपल एक आप आधार कार्ड अपना यूज करिए, जो क्या है आपका ORCID Id. तो देखिए अब ORCID Id से कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे तो एक हो गया आप जो रजिस्टर नाउ करके कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए रजिस्टर नाउ पे मैं क्लिक करता हूँ। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको एक तो बाय डिफॉल्ट जो इन्फॉर्मेशन फिल करना होता है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, इस टाइप से आप फिल कर सकते हैं, या फिर simply use my ORCID ID. यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये ऑप्शन ORCID Id, आप ORCID Id यूज करके डायरेक्टली वहां से, ये देखिए ORCID Id वाला इंटरफेस खुल गया, ये वहां से लिंक कर देगा। आपको ORCID Id पर लॉगिन करना होगा, ORCID Id का जो भी ईमेल आईडी और पासवर्ड है वो इंटर करेंगे, वो आपका नाम यहाँ पे शो करेगा। जैसे मैं अपना इंटर कर दे रहा हूँ डाटा। मैं सेपरेट वीडियो दूसरा बनाने वाला हूँ कि पेपर बेस्ट जर्नल आपके लिए कैसे फाइंड आउट करे स्कोपस और वेब ऑफ साइंस इंडेक्स्ड, जो बिल्कुल free of cost paper publish करता है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि मेरा नाम शो करने लगा है, ठीक है, इस ORCID Id से रिलेटेड। अब यहाँ पे आप ऑथराइज एसेज कर देंगे, ऑथराइज एसेज कर देंगे तो क्या करेगा, ये मेरा एक अकाउंट क्रिएट कर देगा, ठीक है। अब बाय डिफॉल्ट मेरा सारा डाटा यहाँ पे इंपोर्ट हो गया, मुझे मैन्युअली कुछ भी फिल नहीं करना पड़ा, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ पर्सनल डाटा है जो मुझे फिल करना है। यहाँ पे देखिए लॉगिन करने के बाद जो मैं बोला था ये डिलीट वाला आ रहा ना, यहीं पे आपका आईडी शो करने लगेगा। इस वे में भी आप कर सकते हैं। तो आपके बहुत सारे जर्नल में बहुत सारे आईडी और पासवर्ड सेव करने से बढ़िया है कि एक ORCID Id बनाइए और उससे क्या होगा, सारे प्रॉब्लम आपके सोल्व हो जाएंगे।
ना आपके डिफरेंट आईडी याद रखने होंगे, ना डिफरेंट यूजर आईडी, ना डिफरेंट पासवर्ड। तो बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन में आप जाके देख सकते हैं। मेंबरशिप, इसके मेंबर्स को क्या बेनिफिट, जो मैंने सारा एक्सप्लेन किया वही सब इसमें इन्होंने इसके इसमें मेंबरशिप में एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आप इसमें देख सकते हैं इसको क्या मिलने वाला है, इसके क्या अदर बेनिफिट वगैरह जो भी है। तो आई थिंक ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो अभी नेक्स्ट वीडियो हमारा कि कोई बेस्ट जर्नल हम कैसे फाइंड आउट करें free of cost Scopus index या वेब ऑफ साइंस इंडेक्स में या यूजीसी लिस्टेड में हम कैसे पेपर पब्लिश करें, तो हम जल्द ही अगला वीडियो अपलोड करने वाले हैं। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो कृपया लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.